Hello friends, welcome back to my channel. आज का बहुत ही सिंपल रेसिपी है बनाना पकोड़ा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बनाना लिया है, इसे हम छील लेंगे। ऊपर का जो ग्रीन कलर का छिलका होता है ना, उसे हम निकाल देंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे छोटे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे बड़े बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हैं। इसे कट करते ही तुरंत हम इसे पानी में रख देंगे, नहीं तो ये काला पड़ जाएगा। तो हम इसे पानी में रख के साइड में रख लेंगे। और मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, वन कप बेसन, two tablespoon rice flour, half teaspoon मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक और बिल्कुल थोड़ा सा खाने वाला सोडा डालेंगे और आधी छोटी चम्मच अजवाइन। इसमें अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हमें थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही रखना है। और अब हम बनाना को इसमें डालकर और फिर हम इसे तेल में डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे दोनों तरफ। तो हमें इसे मीडियम फ्लेम में दोनों तरफ अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप इसे मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से फ्राई होंगे और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और ये हमारा इजी और क्रिस्पी स्नैक रेडी हो गया है। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.